हेलो दोस्तों स्वागत आपको मैं चैनल में जोड़ो व्लक्स के अंदर आए होप आप सभी ठीक होंगे तो दोस्तों होंडा कंपनी की तफसे एक बड़े प्रेट निकल के आने वाली है जिसमें आपको बैटरीन लुक्स के साथ में काफी जाद एडवांस फीचर देखने को करते हैं तो दोस्तों अगर आप चैनल पर नहीं है तो जैने को सब्सक्राइब कर लिजेगा वीडियो को लाइक कर दीजेगा चलिए इस तुरू करते हैं सबसे पहले इसके लुक्स के बारे में बात करते हैं तो लुक्स तो काफी जाद आपको स्पोर्टी देखने को मिल जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं इसके लावा फ्रेंट में आपको LED में हेड लाइट देखने को मिल जाएगी LED में ही आपको इसमें टेल लाइट देखने को मिल जाएगी और इसमें आपको जो इंडिकेटर है वो भी LED के अंदर देखने को मिल जाएगे और और तो 124.9 cc का air cooling engine देखने को मिल जाएगा जिसकी power लगबग आपको 12.5 bhp से लेके 13 bhp तक के बीच में देखने को मिल जाएगी बागी दोस्तों इसमें braking system के बारे में बात करते हैं तो इसमें आपको single channel ABS देखने को मिल जाएगा और दोस्तों इसमें आपको USB charging point भी देखने को मिल जाएगा जिससे की आप अपने फोन वगिरा को चार्ज कर पाएंगे मेटर कंसोल के बारे में बात करते हैं तो दोस्तों बाइक के अंदर आपको fully digital meter देखने को मिल जाएगा जिसमें की भाई Bluetooth की connectivity भी आपको दी जाएगी इसके लावा basic से information भी आपको इसमें शोख हो जाएगे माईलिस के बारे में बात करते हैं तो 45 से लेकि 50 गेमिल तक का इसमें माईलिस देखने को मिल जाएगा वो अलग पक आपको एक लाग दस जार से उपए से लेके एक लाग भीस जार उपए के बीच में देखने को मिल जाएगा वहीं इसके launch date के बारे में बात करते हैं तो दोस्तों इससे Honda company festival season के अंदर launch कर सकती है यानि कि साल के last तक इसे इंडियन मार्केट में launch किया जा सकता है तो इस bike को लेके आपकी क्या रहा है comment box में comment करके अपना opinion जरूर से बताईएगा साथ ही दोस्तों आपको ये sports edition कैसा लगा वो भी हमें comment करके जरूर से बताईएगा दोस्तों अगर आप चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब वीडियो को लाइक कर दीजिएगा बाइक से रिटे सारे content आपको इस चैनल पर मिलते रहते हैं चलिए मिलते हैं next वीडियो के अंदर